Hello everyone, this is Amit Chaturvedi and I welcome all of you in Versatilebrains. दोस्तों, जो स्पोकन english क्लासेस 2021 की सीरीज़ चल रही है उसमें सबसे पहले हम वोकेबुलरी डिस्कस कर रहे हैं और ये जो वोकेबुलरी के वीडियोस हैं ये आपकी स्पोकन english को तो इम्प्रूव करते ही हैं, साथ ही साथ अगर आप किसी कंपटीशन एग्जाम जैसे कि बैंकिंग, रेलवे, एसएससी, सीटेट, नेट या फिर और किसी टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब भी ये वर्ड्स आपको अपने एग्जाम में हेल्प करेंगे। तो दोस्तों, आजकल जो चैप्टर हम डिस्कस कर रहे हैं वो है common words for daily speaking और इस चैप्टर में हम 11 वीडियोस ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये उसी चैप्टर का 12वां वीडियो है, तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे तो आप चैनल की playlist में जाकर भी वो वीडियोस देख सकते हैं और इसके अलावा भी वहाँ पर कई सारे वीडियोस हैं, आप उन्हें भी देखें। तो दोस्तों, हम अपना वर्ड पावर इम्प्रूव करेंगे, स्पेलिंग सीखेंगे, उनका प्रोनाउंसिएशन जानेंगे और उसकी हिंदी मीनिंग सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज का जो पहला शब्द है वो है नंगे पाँव, यानी बिना किसी स्लीपर के या शूज़ के, तो उसको हम english में बोलते हैं बेयर फीट। ये इसकी स्पेलिंग होती है बी ए आर ई और F double E T. Bare feet का मतलब होता है नंगे पैर। अगला शब्द है मोह या फिर हम कहें लगाव, तो इसको हम english में बोलते हैं अटैचमेंट। ठीक, अटैचमेंट की ये स्पेलिंग है। अटैचमेंट का मतलब होता है किसी से मोह होना या फिर किसी से लगाव होना। अगला शब्द है से जी चुराना, तो इसको हम english में बोलते हैं शर्क। ये स्पेलिंग इसकी शर्क। शर्क मतलब जी चुराना, यानी उसमें इंटरेस्ट ना दिखाना। अगला शब्द है धीरज या फिर आ, हम कहें धैर्य रखना, तो इसको हम english में कहते हैं कीप पेशेंस या फिर हम कहते हैं हैव पेशेंस। दोनों शब्दों का मतलब है धैर्य रखना। ये इनकी स्पेलिंग्स हैं, कीप पेशेंस या फिर हैव पेशेंस, दोनों शब्दों का मतलब है धैर्य रखना। अगला शब्द है फरार होना, इसका मतलब है भाग जाना। इसको english में हम कहते हैं ऑब्सकॉन्ड। ऑब्सकॉन्ड मतलब होता है भाग जाना कहीं से। नेक्स्ट शब्द है ठोकर खाना, तो इसको english में कहा जाता है स्टम्बल। स्टम्बल का मतलब होता है ठोकर खाना। ये इसकी spelling S T U M B L E, stumble मतलब ठोकर खाना। अगला शब्द है बाधा, इसको हम english में परेशानी भी कहते हैं, तो इसको english में कहा जाता है ऑब्स्टिकल। ऑब्स्टिकल का मतलब होता है बाधा, परेशानी, समस्या, ऑब्स्टिकल। नेक्स्ट है लूट का माल, यानी जो किसी चोर ने लूटा हो वो माल, उसको हम english में बोलते हैं booty, B double O T Y, booty. इसको english में स्पॉयल भी कहते हैं। वैसे स्पॉयल का मतलब बिगाड़ना भी होता है, लेकिन लूट के माल को भी स्पॉयल कहा जाता है, बूटी या फिर स्पॉयल। नेक्स्ट शब्द है से दूर रहना, तो इसको हम कहते हैं कीप अवे, और साथ में फ्रॉम भी जुड़ा होता है। ये एक्चुअली एक ही शब्द है, कीप अवे फ्रॉम, यानी से दूर रहना, किसी भी चीज़ से, किसी भी व्यक्ति से, वस्तु से या सिचुएशन से, तो हम इसको कहते हैं कीप अवे फ्रॉम। ये पूरा एक ही शब्द है, ठीक, कीप अवे फ्रॉम।
नेक्स्ट शब्द है सत्य या फिर सच। दोनों शब्दों को हम इंग्लिश में या तो कहते हैं ट्रूथ या हम इसको कहते हैं वेरेसिटी। ट्रूथ या फिर वेरेसिटी का मतलब होता है सच, सत्य, ठीक, जिसमें कुछ भी झूठ ना हो, ट्रूथ या फिर वेरेसिटी। नेक्स्ट शब्द है फुर्ती, तो उसको इंग्लिश में हम कहते हैं एजिलिटी। एजिलिटी का मतलब होता है फुर्ती, स्पीड। किसी आदमी के फिजिकल बिहेवियर में जो फुर्ती होती है उसको इंग्लिश में हम कहते हैं एजिलिटी। नेक्स्ट है मृत या फिर घायल व्यक्ति। ये बीच में ऑब्लिक है, या तो आप कहिए मृत या फिर कहिए घायल व्यक्ति, तो इसको इंग्लिश में हम कैजुअलिटी बोलते हैं। कैजुअलिटी मतलब मृत या फिर घायल व्यक्ति। नेक्स्ट शब्द है से भेदभाव करना। किसी व्यक्ति से भेदभाव करना, तो इसको हम इंग्लिश में कहते हैं डिस्क्रिमिनेट अगेंस्ट। ये दो अलग शब्द नहीं है, ये पूरा एक ही शब्द है, डिस्क्रिमिनेट अगेंस्ट, और यहाँ पे उस व्यक्ति का नाम, ठीक, डिस्क्रिमिनेट अगेंस्ट। नेक्स्ट शब्द है के पक्ष में भेदभाव, तो हम इसको कहते हैं डिस्क्रिमिनेशन इन फेवर ऑफ, और यहाँ पे उस व्यक्ति का नाम, discrimination in favour of somebody या फिर डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट समबडी, ठीक, ये पूरे एक एक ही शब्द हैं। नेक्स्ट शब्द है ब्रह्मांड, तो इसको हम इंग्लिश में या तो कहते हैं कॉस्मोस या फिर हम कहते हैं यूनिवर्स। दोनों अलग अलग शब्द हैं, याद रखिएगा। कॉस्मोस कहिए या फिर कहिए यूनिवर्स, दोनों का मतलब होता है ब्रह्मांड, ठीक। नेक्स्ट शब्द है अंत या फिर मौत, तो इसको इंग्लिश में हम इसको इसको बोलते हैं या तो डिमाइज या फिर हम इसको कहते हैं डूम। डिमाइज या फिर डूम, ओके। नेक्स्ट शब्द है जाला। स्पेशली मकड़ी के जाले को हम इंग्लिश में वेब बोलते हैं, वेब। जो मकड़ी ऐसा आपकी सीलिंग में या घर के यहाँ जो जाला बुन लेती है ना, उसको हम इंग्लिश में वेब बोलते हैं। अगला शब्द है उपनिवेश, तो उसको हम बोलते हैं कॉलोनी, ठीक है, कॉलोनी मतलब उपनिवेश। नेक्स्ट शब्द है परलोक, तो उसको कहा जाता है द नेक्स्ट वर्ल्ड। ये एक इमेजिनेटिव कॉन्सेप्ट है हम लोगों में, जिसको हम बोलते हैं द नेक्स्ट वर्ल्ड, परलोक यानी दूसरी दुनिया। द नेक्स्ट वर्ल्ड मतलब दूसरी दुनिया। अगला शब्द है चुमटी या फिर चोटियाँ लेना, किसी को फिंगर से या नेल से पिंच करना, तो इसको इंग्लिश में पिंच करना ही कहते हैं, P I N C H, pinch मतलब चुमटी लेना। नेक्स्ट शब्द है हस्तक्षेप करना, तो हस्तक्षेप को इंग्लिश में या तो कहिए मेडल या फिर कहिए इंटरफेयर। ये spelling M E double D L E है मेडल, और ये I N T E R F E R E, interfere या फिर मेडल का मतलब होता है हस्तक्षेप करना, बीच में उचकना। नेक्स्ट शब्द है छेड़खानी करना, तो इसको हम इंग्लिश में मेडल ही बोलते हैं, ये लिखा हुआ है मेडल। अगला शब्द है कंफ्यूज करना, तो इसके दो मीनिंग्स हैं हमारे पास, या तो हम कहते हैं परप्लेक्स, ये परप्लेक्स का मतलब और कंफ्यूज करने का मतलब एक ही है, किसी को कंफ्यूज कर देना। नेक्स्ट शब्द है खुद कंफ्यूज होना, तो इसको आप इंग्लिश में कहेंगे गेट कंफ्यूज्ड या फिर हम कहेंगे गेट परप्लेक्स्ड, ठीक है। यहाँ पे आप डी लगा लीजिए और यहाँ पे ईडी लगा दीजिए, गेट कंफ्यूज्ड या फिर गेट परप्लेक्स्ड, दोनों का मतलब होता है खुद से कंफ्यूज हो जाना।
अगला शब्द है शीर्ष। शीर्ष का मतलब होता है ऊपर, सबसे ऊपर, तो इसको english में हम कहते हैं या तो क्रेस्ट या फिर कहते हैं apex. Crest C R E S T या फिर A P E X apex, यानी शीर्ष, सबसे ऊपर। नेक्स्ट शब्द है पर अधिकार। यहाँ पे आगे उस व्यक्ति का या वस्तु का नाम, तो हम इसको कहेंगे राइट टू, और यहाँ पे आगे उस चीज का नाम, राइट टू फ्रीडम या राइट टू स्पीच। अगला शब्द है पौराणिक, तो इसको english में हम कहते हैं माइथोलॉजिकल या मिथोलॉजिकल। कुछ लोग इसको मिथोलॉजिकल पढ़ते हैं, कुछ इसको माइथोलॉजिकल पढ़ते हैं। मैं आपसे कहूँगा कि आप इसको माइथोलॉजिकल पढ़िए, M Y T H O mytho और L O G I C L logical. Mythological मतलब होता है रहस्यमयी, पौराणिक, जो पुराणों में, कथाओं में, किताबों में लिखा होता है। अगला शब्द है धुंधला, तो उसको english में कहा जाता है muzzy, M U Z Z Y, muzzy मतलब होता है धुंधला। अगर आपको कहना हो अश्लील, जो देखने में सही नहीं होता, भद्दा होता है, तो उसको english में हम या तो कहते हैं वल्गर या फिर हम इसको बोलते हैं ऑप्सीन। वल्गर या फिर ऑप्सीन का मतलब होता है भद्दा। और अगला शब्द है अश्लीलता, तो उसको हम english में या तो बोलते हैं वल्गैरिटी या फिर ऑब्सेनिटी। वल्गैरिटी या फिर ऑब्सेनिटी, ठीक। तो अश्लील कहना हो तो वल्गर या ऑब्सीन, और अश्लीलता कहना हो तो वल्गैरिटी या फिर ऑब्सेनिटी। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें। इस तरह के बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो आगे भी हम डिस्कस करते रहेंगे। इस चैनल पर कई सारी playlist हैं, अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लीज़ इस चैनल की playlist पर जाएं और उन वीडियोस को भी देखें, उनमें भी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें मैंने वहाँ शेयर कर रखी हैं। दोस्तों अगर आपको कुछ पूछना है, कहना है या बताना है तो आप मुझे Facebook पर इस यूज़र नेम के साथ सर्च करके भी मैसेज भेज सकते हैं, या फिर आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख कर भी बता सकते हैं। तो आपको ये वीडियोस कैसे लग रहे हैं और क्या आपको इम्प्रूवमेंट चाहते हैं, मुझे लिख के ज़रूर बताइएगा। और अभी हम मिलेंगे इस चैप्टर के अगले पार्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।